जी।
अनुपम कक्कड़ जी, गाजियाबाद से।
राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। गुरुदेव, आपकी शरणागत होने का सौभाग्य प्राप्त है और आपने मुझे अपना माना, ये मेरे लिए कृपा की बात है। कई बार तो ऐसा लगता है कि जैसे आपने सीसीटीवी कैमरे लगा दिया, जैसे ही कुछ गलती होती है तभी अगले दिन सत्संग में आप त्रुटि के साथ उसका एहसास कराते हैं कि ये मेरे लिए बात हो रही है। गुरुजी, भगवत मार्ग में चलने में एक कठिनाई हो रही है और वो ये है कि लोगों में भगवत भाव करना गुरुजी काफी मुश्किल हो रहा है।
लोगों में भगवत भाव करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपको अपने में भगवत भाव करने की ज़रूरत है। अपने में भगवत भाव जब दृढ़ हो जाएगा तो जैसे हमारा चश्मा हरा हो तो सब हरा ही दिखाई देता है, लाल हो तो लाल दिखाई देता है। ऐसे अगर हमारा भगवत भाव तो सब में भगवत भाव आ जाएगा। हमारा तो देह भाव है, हमारा तो कामना युक्त भाव है तो हम सब में देह भाव ही देखेंगे कामना युक्त भाव देखेंगे। हम ऊपर से सोचेंगे कि सब में भगवान है, लेकिन जब प्रतिकूलता आएगी तब भाव नहीं टिक पाएगा। जब कोई हमें गाली दे, हम उसे अपना भगवान माने, ऐसा हो सकता है? कोई हमें अपमान करे, हम उसे भगवान माने, ऐसा हो सकता है? लेकिन भगवान है। पावर तो वही है ना। हीटर में, फ्रिज में, एसी में एक ही बिजली है, एक जगह यंत्र के प्रभाव से गर्मी पैदा कर रही और एक जगह ठंडी पैदा कर रही। परमात्मा एक पावर है। अब तीन गुणों का स्वभाव प्रभाव है। तमोगुण है तो राक्षसी प्रवृत्ति प्रकट होगी, रजोगुण है तो राजसिक, सतोगुण है तो सात्विक, लेकिन पावर तो उसमें परमात्मा है ना। ये जब तक ज्ञान नहीं होगा तब तक भाव केवल ऊपर से लगाते रहेंगे तो अनुकूलता में तो लग जाएँगे भाव, प्रतिकूलता में नहीं लगेंगे, प्रतिकूलता में कठिन है। पर ज्ञान हो जाने पर भाव लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो है सो है, वो परमात्मा है। जैसे कहा जाता है कि ये हाँ परमात्मा नहीं है तो वहाँ भी है है नहीं? है शब्द तो वहाँ भी है ना। बोले, यह परमात्मा नहीं है, वो भी है, परमात्मा है, जहाँ है तो वो है, कोई कण ऐसा नहीं वो नहीं है। जो हम कहते हैं जहाँ नहीं है, वहाँ भी वो है। जैसे है विराजमान है ना, ऐसे परमात्मा विराजमान। परमात्मा निर्विकार है। खोपड़ी के प्रभाव से उसका अलग अलग भाव प्रभाव दिखाई दे रहा है। जैसे हीटर में बिजली गई तो आग पैदा कर रही है, एसी में गई तो ठंडी हवा, फ्रिज में तो ऐसा, मोटर में गई तो पानी निकाल रही। बिजली कैसी है? वो पावर है। अलग अलग क्रियाएँ हो रही, कहीं जीवन दे रही, कहीं जीवन ले रही, नहीं हो रही। छू जाए तो मार नहीं देती। ऐसे परमात्मा की तीन लीला हो रही, सृजन, पालन, संहार। कहीं रचना हो रही, कहीं उत्सव मनाया जा रहा है, कहीं विषाद मनाया जा रहा है, कहीं विनाश हो रहा है, कहीं पालन हो रहा है, कहीं संहार की लीला तो ये तत्व ज्ञान होने पर हम ये जान पाएँगे कि भगवान सर्वत्र हैं। और उसके लिए जो साधन बताया गया कि नाम जप करो, भगवान को भोग लगाकर पवित्र आहार पाओ, किसी को दुख पहुँचाने की चेष्टा मत करो तो आपका हृदय जब निर्मल अपने कर्तव्य का पालन करो। जैसे आप स्त्री शरीर में तो आप किसी की पत्नी हैं, किसी की पुत्री हैं, किसी की बहू हैं, विविध प्रकार से आपके कर्तव्य कर्म है। सास ससुर की सेवा करना, पति की सेवा करना, पुत्र आदि को स्कूल के लिए तैयार करना, सब व्यवस्था, ये सब पूजा है, ये सब भजन है। केवल हमें भावना अपनी बना लेनी है कि ये सब भगवान इनके अंदर बैठे, पुत्र को पुत्र के रूप में प्यार, पति को पति के रूप में, सास ससुर को अभी आनंद स्वरूप भगवान की कृपा आपको अनुभव में आने लगी। हम दो विभाग न करें कि भजन विभाग अलग है और संसार विभाग अलग है। प्राय इसी में भजन की हानि होती है। हम सबके दो विभाग दिमाग में रहते कि माला चलाना और आरती करना तो भजन है, लेकिन और जो जितने कार्य हो तो सब संसार के कार्य हैं। नहीं, सब कार्य भजन है। ऑफ़िस जाना भजन है, रसोई बनाना भजन है, फावड़ा चलाना भजन है, व्यापार करना भजन है, गोली चलाना भी भजन है। अगर राष्ट्र रक्षक है वो और शत्रुओं पर गोली चला रहा तो उसका भजन है। भगवान मामन स्मर युद्ध च, मेरा स्मरण करते हुए युद्ध रूपी कर्तव्य कर्म कर। तो आप अपने कर्तव्य कर्म को करते हुए जब नाम जप करेंगे तो आपका हृदय पवित्र होगा। तो पवित्र हृदय में साफ़ अनुभव होता है, सब में भगवान है। भावना करने की ज़रूरत नहीं होती, वो दिखाई देता है, वो परमात्मा है, सबके अंदर है। जब ये दिखाई देगा तब हमको जब कोई गाली देगा तो हमें हँसी आएगी, मेरा ही प्रीतम है, कोई और नहीं। जैसे अपनी जबान दांत से कट जाए तो हम किसको गाली देंगे? क्यों? कष्ट तो हुआ, पर मेरे ही दांत से कटी है, मेरे ही भगवान मेरा अपमान करने की लीला कर रहे हैं, मेरा ही इष्ट इसके अंदर बैठकर गाली दे रहा है, तब बुरा नहीं लगता। अपनी भाषा में जब अपने को कोई गाली दे और हमारी स्थिति ऐसी हो जैसे विदेशी भाषा में हमको गाली दे तो हमारे ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, और जब हमारी भाषा में हमको कोई गाली दे को फ़र्क ना पड़े, तब समझना चाहिए हमारी भक्ति रंग ला रहे, तब सब में भगवत भाव होगा, तब सब में। पर है बहुत कठिन है, बहुत कठिन है। अनुकूलता में तो सबके अंदर भगवत भाव, और जब कोई आकर सीधे ऐसे खड़े होकर अपमानित हमें करे, गाली है पाखंडी नीच धूर्त, फिर हमारे अंदर आके मेरे भगवान है, तब तो हमारी भक्ति रंग लाएगी। साधु के सामने कैसी बात, निकालो इसको, फेल हो गए। वो आया था आपसे प्रश्न करने आया था कि तुम्हारी कितनी क्षमता बढ़ी भक्ति की, ये बात है। तो हम सब में भगवान है, इसमें माने या ना माने, जो है चीज़ वो तो है ना। ऐसा दिमाग में बैठा लो कि सब में भगवान तो है ही। अगर हम मान लेंगे तो आनंद का अनुभव होने लगा, नहीं मानेंगे तो भी भगवान है, तो हमारा कल्याण हो जाएगा, हमारा मंगल हो जाएगा। भगवान है ना।
ये आपको पता है ना भगवान सब में है। ये जो सब है ना, ये यंत्र हैं, इनमें जो पावर है वो भगवान है। देखो, इस शरीर एक यंत्र ढांचा है, ये तो सबको पता है इसको जलाया जाता है मरने के बाद। तो जो अंदर था वो तो मरा नहीं, वो तो निकल गया ना। तो ये ढांचा है ना तो ये ढांचे में जो काम करने वाला पावर है, आज तक किसी वैज्ञानिक ने उसका एक्सरा किया है क्या? उसकी तो बात जाने दो, मन का एक्सरा किया है? मन का एक्सरा हो सकता है बोला? मन का कोई अल्ट्रासाउंड कुछ आज तक कोई हमें लगता है अभी विज्ञान में इतनी सामर्थ्य नहीं आई है कि मन का कोई ऐसा है, क्योंकि हमें ज़्यादा ज्ञान तो विज्ञान का है नहीं। वो केवल स्थूल ढांचे को दिखा सकता है। तुम्हारी यहाँ से हड्डी क्रैक हुई है, तुम्हारा दिल, तुम्हारा ये जो स्थूल बना हुआ पाँच भौतिक उसे दिखा सकते हैं, लेकिन मन और इंद्रियाँ, चित्त, अहंकार, ये नहीं ये नहीं दिखा। फिर इसके बाद है सूक्ष्म शरीर के बाद कारण, फिर है आत्म तत्व ये कोई नहीं पकड़ पाएगा। देखो आप रह रहे हो, आप लोग अपने शरीर में रह रहे हो, लेकिन आप क्या हो आज तक जान पाए हो? अगर पूछा जाए आप अपने को जानते हो, बोले हाँ जानते हैं, हमारा ये नाम है, हम अमुक गाँव के हैं, हम इस जाति में पैदा हुए, ये इतने साल के हैं, सारी बात शरीर की बताओगे, अपनी नहीं बताओगे। वही जो आपका स्वरूप है, आप में पावर है, वो वही। जैसे एक ने प्रश्न किया था, भगवान ने माया रच के हमें फंसा दिया। उनका भाई सही बात पूछो तो भगवान ने नहीं फंसाया, आप ही फंसे हो, भगवान ने नहीं फंसाया। क्यों? क्योंकि आप ही वही हो। सच्ची वाला ना, ये जो आपके ढांचे हैं ये आप नहीं हो, आप में जो पावर है। अच्छा, एक ज़ीरो वाट का बल्ब जले तो आप क्या बोलोगे, किससे जल रहा है? तो आप क्या बोलोगे, बिजली से जल रहा है ना। और एक हज़ारों वाट के हाइलोजन जल रहा है तो आप उसको क्या बोलोगे, बिजली से ही तो जल रहा है ना। तो चाहे चींटी हो, चाहे देवता हो, चाहे ब्रह्मा हो, चाहे मनुष्य हो, सब में पावर किसका है? भगवान का। भगवान ही है। जैसे बिजली के पावर से, ऐसे भगवान। बिजली तो प्राकृतिक है, वो तो तार के कनेक्शन से ही जाती है, और ये बेतार कनेक्शन है। कहो सो कहां जहाँ प्रभु नहीं, कोई कण ऐसा नहीं जो भगवान ना बने हो, स्वयं भगवान सब कुछ बने हुए हैं। ये जब ज्ञान हो जाएगा तो हमें सब जगह भगवान दिखाई देंगे। अभी हमें ज्ञान नहीं है ना, अभी हमारा ज्ञान केवल शरीर में सीमित है। मैं एक स्त्री हूं, मैं पुरुष हूं, ये खाना पीना देखना सुनना अच्छा बुरा, ये है प्राकृतिक ज्ञान। अभी माया से परे ज्ञान नहीं हुआ है। तो हम माया ही देख रहे हैं, मान अपमान सुख दुख स्त्री पुरुष जड़ चैतन्य। जब इससे परे ज्ञान होगा, जो पर ज्ञान है, जो पराविद्या है, वो फिर भगवत स्वरूप है। फिर तो अपने आप लाली मेरे लाल की जित देखो तित लाल, और लाली देखन मैं चली तो मैं भी हो गई लाल। बोले जब हम भगवत साक्षात्कार करने चले तो जब साक्षात्कार हुआ तो मैं खत्म हो गया, खोजने वाला, खोजने वाला ही मिला।
जब खोजने में उतरे तो खोजने वाला ही वही मिला, और कोई नहीं मिला। जिसकी हम खोज कर रहे तो खुद था, दूसरा कोई नहीं था। सच्ची, अब हमारी बात समझ में आ रही? इस समय हम उनके प्रश्न के अनुसार बोले कि सब में भगवान है, दो नहीं है, एक ही है, और वही सब रूपों में। ये दो का भाव हट जाए तो अज्ञान नष्ट हो जाए, और ये बहुत बड़ा अज्ञान है। तो ये जैसे हमारी दृष्टि दो है, आँखें दो हैं, पर लक्ष्य एक होता है। ऐसे ही स्त्री पुरुष जड़ चैतन्य दुख सुख लाभ हानि मान अपमान, ये सब द्वंद हैं, इनमें तत्व एक ही विराजमान है। अब इस शुद्ध ज्ञान होने के लिए थोड़ा पवित्र हृदय चाहिए ना। अभी तो नाम जप करो, भगवत चर्चा सुनो, दूसरों की सेवा में ज़्यादा ध्यान दो। हम अब अंदर की बात आपको रहस्य की बात कह रहे हैं। बड़े बुज़ुर्गों की, असहायों की, पशु पक्षियों की अगर आप सेवा कर लिए तो बहुत जल्दी हृदय पवित्र होगा, क्योंकि शरीर से ही आचरण हमारे बिगड़े जिससे हमारा हृदय अपवित्र हुआ। तो जैसे मान लो बूढ़ी सास है, उनके हम शौच फेंक दें, उनके कपड़े धोएँ, उनके चरण दबावें, उनमें भगवान की भावना करके से बहुत जल्दी हृदय पवित्र हो जाएगा। पर मंदिर में पानी तो चढ़ा सकते हैं, लेकिन अपने बड़े बुज़ुर्गों के मल भरे कपड़े नहीं धो सकते। आज का समय ऐसा हुआ आ रहा है कि बुज़ुर्ग लोगों के साथ असभ्य व्यवहार आज की समाज कर रही तो मुझे लगता है कि फिर मंदिर वाले भगवान प्रसन्न नहीं हो गए। जैसा ये हम कई बार एकांतिक में कहते हैं कि हमारे समाज को इस समय इस ज्ञान की आवश्यकता है कि बड़े बुज़ुर्गों का सम्मान करना सीखो, बड़े बुज़ुर्गों की सेवा करना सीखो। बड़े बुज़ुर्ग प्रसन्न हो गए तो भगवान प्रसन्न हो गए। उनको ये मत देखो कि वो गाली देते हैं, वो कैसा व्यवहार करते हैं। बुज़ुर्ग अवस्था में बुद्धि थोड़ा शासन से रहित हो जाती है। हो सकता है वो गाली तो मैं दे, तुम करो सेवा, वो तुम्हारी निंदा करें, गाली दे। आपको नहीं देखना, आपको अब सेवा करनी। भगवत प्राप्ति करनी है तो घर में अगर बड़े बुज़ुर्ग हो तो उनकी सेवा ज़रूर करो। सेवा से बहुत जल्दी हृदय पवित्र होगा और अपने कर्तव्य का पालन करो। भगवान क्षम्य है, ये वो कृपा करके सोई जाने जे देहु जनाई तो जानत तुम्हें तुम्हें वो जो भगवान का आश्रय लिया, भगवान की सेवा की, भगवान उसे जना देते हैं। और जहाँ जाना तो भगवत स्वरूप हो जाता है। अब मतलब है यार तो उसमें क्या जानना है, वो तो है ही। अब जैसे हमारे दिमाग में है ना तो ये लगता है, है यार तो उसमें क्या अकल लड़ानी, वो है सर्वत्र है तो अकल क्या लड़ानी भाई, ना हो फिर आरोपित करना हो तो वो तो है ही है। भगवान तो सर्वत्र ही है, यहाँ भी है, यहाँ भी है।
उनके सिवा कोई है ही नहीं। अब हमारा चूँकि हृदय अपवित्र है, आँखें जैसे खराब हो जाए तो सामने का अक्षर नहीं दिखाई देता तो ऑपरेशन करावे, चश्मा लगावे तो बढ़िया पढ़ ले। ऐसे हमारे अविद्या के नेत्र ज्ञान के नेत्र खुले, इसीलिए गुरु के पास जाया जाता है। अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन सलाकया चक्षुरुन्मीलितमेन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो जो सत्संग मिल रहा उसको सुनो, नाम जप करो, बड़े बुज़ुर्गों की सेवा करो, अपने धर्म से चलो, ज्ञान इसी से प्राप्त हो जाएगा। कठिन तपस्या करने वाला अब ना तो हृदय रह गया है और ना समय रह गया है। नाम जप के द्वारा ही बात बनेगी।
डॉक्टर शैलेश जी, सिंगापुर से।
जय श्री हरिवंश महाराज जी।
जय श्री राधे महाराज जी, राधा वल्लभ श्री हरिवंश, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। परम कृपालु परमात्मा की कोटिश वंदन और धन्यवाद, जिनके हेतु की कृपा से गुरु तत्व के रूप में आपका इस जीवन में परिचय हुआ और भगवत प्राप्ति की उत्कंठा और प्रबल होने लगी। परिस्थिति जनक अनुकूलता और प्रतिकूलता में आपका मार्गदर्शन नित्य ही प्राप्त होता रहता है, जिससे दोनों ही परिस्थितियों में एक समान रहने की शक्ति मिलती है। महाराज जी, यूँ तो प्रकृति में उपस्थित और प्रकृति के पार सभी योनियाँ परमात्मा द्वारा जनित हैं, परंतु विवेक बल की विशेष प्राप्ति द्वारा मानव योनि अन्य सभी योनियों में उत्कृष्ट कही जाती है। और आ, मानव योनि की क्या देव पशु या अन्य योनियों से ऊपर रखकर प्रभु की कृपा का विशेष पात्र माना जा सकता है महाराज जी?
हाँ है। है ही। हाँ कबहू का करि करुणा नर देही, देत ईस बिनु हेतु सनेही। संस्कृति मांझ बरियाई के पायो मानुष देव वृथा कत डारत। संस्कृति चक्र चौरासी लाख का उसे रोक दिया और कृपा करके मनुष्य देह। मनुष्य देह में इतनी दुर्लभता है, आप चाहो देवता बन सकते हो, आप चाहो भूत बन सकते हो, आप नाली के कीड़ा बन सकते हो, आप दुर्गति में जा सकते हो, और आप चाहो तो नारायण बन सकते हो। नारायण का चिंतन करते हो तदाकार तो नारायण स्वरूप हो जाओगे। ये आत्मस्वरूप का एक ऐसा प्रभाव है कि आप जैसा चिंतन करोगे, वैसे आप हो जाओगे। इसका प्रभाव है आत्मस्वरूप का ऐसा कि जैसा तो जैसा चिंतन करोगे वैसा हो जाओगे तो जैसा बनना है वैसा चिंतन करो। देखो, आदमी के आचरण के अनुसार लोग नहीं कहते, पूरा राक्षस है यार। बात करो तो देखो तो व्यवहार देखो, पूरा राक्षस है। अब उसका चिंतन राक्षसी प्रवृत्ति का हो गया तो हम उसको यार ये तो देवता आदमी है। अरे ये तो देवता नहीं तो साक्षात भगवान है। हम ऐसा नहीं कहने लगते कि नहीं कि नहीं, कि अरे वो तो साक्षात भगवान है। क्यों? क्योंकि भगवान का अंश है और वो जैसा चिंतन करता है वैसे ही वो बनता चला जाता है। ये मनुष्य शरीर हमको हमारे कर्म से नहीं मिला। दुर्लभो मानुषो देहो। ये दुर्लभ कहा गया, ये हरि प्रसाद से मिलता है। कबहू का करी, करुणा और नरदेही, देत ईस बिन हेत सनेह। यही तन कल फल विषय न भाई, भजिए राम सब काम बिहाई। बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सदग्रंथन। ये देवताओं के लिए भी दुर्लभ है मनुष्य शरीर। क्यों? देवता शरीर से आप भोग तो भोग सकते हो, लेकिन नवीन कर्म नहीं कर सकते। मनुष्य शरीर से आप नवीन कर्म करके देवलोक का भी उल्लंघन करके, आप ब्रह्मलोक का भी उल्लंघन करके आप वैकुंठ जा सकते हो। जब वैकुंठ में कोई जाता है तो नारायण स्वरूप हो जा, होकर जाता है। गीध देह तज धरि हरि रूपा। जैसे कोई कहे कि अरे भाई मनुष्य नारायण कैसे हो सकता है? नारायण मनुष्य बन सकता है ना? तो सीढ़ी बन गई ना तो चढ़ जाओ, मनुष्य नारायण बन जाएगा। और कह दे प्रमाण दो तो जब कोई भगवान के धाम जाता है तो जीव बन के नहीं जाता, वो ईश स्वरूप धारण करता है। गीद देह तज धरि हरि रूप, हरि का रूप धारण करके वो हरि धाम में गया, भगवान के साकेत धाम को गया। तो हम जो चाहे वो कर सकते हैं, पर अब हमारी सोच गलत हो गई है। हमारी सोच हो गई देह भाव, हमारी सोच हो गई इंद्रियों को कैसे संतुष्ट करें। तो हमारी रसेंद्री मांगती वो हम दे रहे हैं, जनेन्द्री मांगती वो दे रहे हैं, नेत्रेंद्री, हम भूल गए कि हम इंद्रियों की मांगों के लिए मनुष्य शरीर नहीं पाया, इंद्रियों को रोकने के लिए मनुष्य शरीर पाया और हम और खुला छोड़ दिए। तो जब हमारे कर्म बिगड़ गए तो फिर भगवत कृपा का अपमान करने के कारण हमको विशेष दंड मिलेगा। पापाचरण तो होंगे ही, उनका दंड तो मिलेगा, लेकिन विशेष दंड मिलेगा कि भगवान ने तुम्हें मानव दे दी थी अपने कल्याण के लिए और तुमने और मनमानी पापाचरण किए तो जो न तरे भव सागर अस समाज नर पाए, स्वति निंदक मंदमति आत्महनन गति जाए। जैसे कि भगवान हमें पता नहीं था तो ये नहीं कह सकते आप, क्योंकि भगवान ने माया रचा तो माया मुक्त करने के लिए संत और सदगुरुदेव और शास्त्र रूप में वो बता भी रहे कि मेरा रचा हुआ गेम है, यहाँ से निकल जाओ, ये निकलो। अब आप उधर ना निकल के मनोरंजन में फंस गए तो फिर आपको दंड मिले, आत्महनन गति जाए। जो आत्महत्यारे को दुर्दशा प्राप्त होती है, वो मानव देह प्राप्त करके जो भजन न करके पापाचरण में इंद्रियों के भोग विलास में समय नष्ट कर दिया, उनकी दुर्गति होती है। इसलिए साधन धाम मोक्ष कर द्वारा ये केवल भगवत प्राप्ति के लिए मिला है। अब आप भगवत प्राप्ति कैसे कर सकते हो, इसके लिए भगवान ने दो मार्ग बनाए कि भाई हम परिवार के तो प्रवृत्ति मार्ग, बोले हमें किसी की जरूरत नहीं, रात दिन भजन करेंगे तो निवृत्ति मार्ग। लेकिन भजन से ही भगवत प्राप्ति होगी, चाहे गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो। तो भगवान ने आपको गृहस्थी में रखा, सब सुविधाएं दी, पर एक काम करना है, भगवत प्राप्ति।
गृहस्थी के सुख भोगते हुए नरक जाने का रास्ता नहीं तय करना। इतनी ऊंचाई पे आ गए हैं हम, अब हम सुअर कुत्ता बने यार अच्छा नहीं लगेगा। मनुष्य बनकर के हम कुछ ऐसे आचरण करें कि कम से कम फिर मनुष्य बने अगर मुक्त ना हो, और हम समाज सेवा करें, राष्ट्र सेवा करें, भजन करें। अब हम जाकर के ऐसे नीची उनियों में तो ऐसा, ऐसे, और हमारे आचरण उससे भी बुरे हो रहे हैं। ये जो मदिरा पान करना, दूसरे का शरीरों का मांस खाना, जो व्यभिचार करना, ये सब क्या है? आज खुशी मनाई जाती है कि हम अमुक पाप कर्म किए। ये सब जो हमारे जवान भी उस बात को कहने में सकुचाती, ये जो boyfriend girlfriend live in relation व्यभिचार प्रवृत्तियों का बढ़ावा है, ये हमारे धार्मिक देश के लिए बहुत हानिकारक है। और ये भगवत प्राप्ति में बहुत, कहीं किसी देश में भगवत प्राप्ति की चर्चा नहीं है। बहुत बहुत नरक स्वर्ग की बात है बस, भगवत प्राप्ति की नहीं, जो औरों दोषों का अनुकरण भोग विलासिता का आप कर सकते हो, धर्म का नहीं कर सकते। धर्म का अनुसरण करने के लिए भारत देश है, भारत जैसी धार्मिकता किसी भी देश में नहीं है। पातिव्रत धर्म, यति धर्म, मोक्ष प्राप्ति, जीवन मुक्तता, भगवत प्राप्ति, कहीं शब्द नहीं सुनोगे आप, कहीं नहीं सुनोगे। एक पत्नी व्रत, एक पातिव्रत, ऐसा कहीं आप नहीं सुनोगे। ये भारत में अब धीरे धीरे पाश्चात्य देशों का नशा चढ़ रहा है नए नए बच्चों को, ये सब गंदी बातें सीख रहे हैं। ये इसलिए देखो, एक पत्नी व्रत क्यों रखा गया, इसमें रहस्य है। पहली बात तो आपको घृणा हो जाएगी। आप देखना, हमारी बात को गंभीरता से पकड़ना, हम आपको वैज्ञानिक प्रवृत्ति अंदर से उसका मनन कर, हम जैसे लोग कहते हैं ना, हम इसमें पीएचडी की, हम इसमें पीएचडी की, तो हम तो आपको बताएँ पीएचडी पढ़ा नहीं, हमने मन की पीएचडी की, बचपन से इसी में लगे रहे, इसी को पढ़ा है, इसी को देखा है, इसकी एक एक हरकत देखी, कैसे इसको पकड़ा जाता है, कैसे इसको रोका जाता है, कैसे इसको भगवान में लगाया जाता है, यही हम जीवन भर करते रहे। इसकी प्रवृत्ति है, ये एक जगह कभी टिकेगा नहीं। आप देखना, नवम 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 नवम, यदि नवम नवम में ब्रेक मार दो तो आपको घृणा हो जाएगी कुछ दिन में। थोड़े दिन के बाद आपको घृणा हो जाएगी, वो मांगेगा नवम और आपने लगा दी ब्रेक, तो निष्कामता आ जाएगी, यार नहीं, ऐसे इसका स्वभाव है। अब जब इधर घृणा आएगी तो उसको कुछ चाहिए तो वो सतमार्ग में चल देगा, और अगर नवम नवम तो फिर पापाचरण बुढ़ापे तक बना रहता है, ध्यान रखना। मन इंद्रियाँ कभी बूढ़ी नहीं होती, शरीर बूढ़ा हो जाता है। हाँ, आप देख लो, आप तो संसार में हो, क्या कहना है। इसलिए भाई मनुष्य देह मिली है, इसे पहले एक सीमा में भोगों को लाओ।
भाई हम इतना तो खा सकते हैं, ये नहीं खा सकते। इतना भोग सकते हैं, ये नहीं भोग सकते। जो धर्म पूर्वक है, आपको उससे घृणा हो जाएगी, सच्ची वाली। आपको रोज घिया की सब्ज़ी खवाई जाए, रोज। तो एक दिन आपको उल्टी लगने लगी, घिया है, बोले हम उपवास कर लेंगे, मत पवाओ। नहीं कहेगा ना, नवम नवम इसकी चाट है। तो ये जो व्यभिचार प्रवृत्ति है ना, ये सबसे ज़्यादा नरक ले जाने वाली। अगर पूरे विश्व में देखो, आप लोग बैठे हो, सबसे ज़्यादा आकर्षण काम का है। अंदर से देख लो, आप भूखे रह सकते हो, पानी भी नहीं पी सकते। अगर काम आकर्षण हो ना तो यार छोड़ो, कल पालेंगे, आज पहले काम, पानी भी बाद में पिएँगे, पहले काम। देखा गया कि सबसे ज़्यादा मन का आकर्षण काम में है, फिर सबसे ज़्यादा आकर्षण काम में प्रतिकूलता आ जाने पर क्रोध में है, या काम की पूर्ति हो जाने पर लोभ में है। ये क्रम है इनका। काम, क्रोध, लोभ भी बिल्कुल काम से ही उत्पन्न होते हैं। अगर हम इन पर शासन कर लें तो हम जीवन मुक्तता की तरफ़ चल सकते हैं। पर इन पर शासन तभी हो सकता है, या तो विरक्त भाव में जैसे चल रहे हैं तो पूरा का पूरा ब्रक मार दें, और या फिर जैसे आप गृहस्थ आश्रम में चल रहे तो धर्म पूर्वक एक पत्नी एक पतिव्रत, मर चाहे जाऊँ, कभी किसी भी अवसर पर हम दूसरे का स्पर्श नहीं करेंगे। तो धर्म पूर्वक काम का सेवन भगवान ने अपना स्वरूप बताया, आप आगे निकल जाओगे। हम बेईमानी का धन घर में नहीं लाएँगे, हम मांस नहीं खाएँगे, शराब नहीं पिएंगे, बेविचार नहीं करेंगे, तो काफी समस्याओं का समाधान तो अपने आप हो गया। अब जो अंदर की समस्या नाम जप से अविद्या नष्ट हो जाएगी, आप भगवत प्राप्त हो जाओगे। इसलिए हम कहते हैं भगवत प्राप्ति कोई कठिन नहीं, पर संसार को छोड़ना कठिन है। और जब आप ये नियम ले लेंगे ना, हम आपको खुली बात कह रहे हैं, तो कुछ समय बाद आपको ऐसा संयोग मिलेगा फ्री। अब अगर चूक गए तो गए, अगर वो नियम धारण किया नहीं, चाहे मर चाहे जाऊँ गलत नहीं करूँगा, वो आगे बढ़ जाएगा। गृहस्थी में रहते हुए आप संत हो जाओगे, गृहस्थी में रहते हुए आपको दिव्यानुभूतियाँ होने लगेंगी। जैसे आपके शब्दों से पता चलता है कि आप आध्यात्मिक मार्ग में प्रवेश पा रहे हैं, क्योंकि शब्द बताते हैं कि आपकी स्थिति कहाँ है। तो हमें लगता है कि गृहस्थी में रहकर दिव्य स्थितियों की प्राप्ति के लिए कोई कठिनता नहीं है। मेहनत का, धर्म का धन और शुद्ध भोजन और शुद्ध आचरण और राधा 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 भगवत, जो एक संत को भगवत प्राप्ति होगी वही आपको भगवत प्राप्ति होगी। पर है कठिन भाई। क्यों कठिन है? क्योंकि फिसलन बहुत है। ऐसे दोस्त, ऐसे मित्र, ऐसा भोग सामग्री की बाहुल्यता, ऐसा एकांत में वो भोग प्रियता, ये लगेगा यार क्षमा मांग लेंगे भगवान से, थोड़ा दान पुण्य कर लेंगे। अगर फिसला तो वहाँ दान पुण्य का मतलब नहीं, आदत बिगड़ रही ना, अब संभालना मुश्किल है। जैसे दलदल में फंसा हुआ आदमी निकल नहीं सकता जब तक उसको कोई दूसरा निकला हुआ ना निकाले। तो ऐसे ही जब हम काम क्रोध आदि पापाचरण रूपी दलदल में फंस जाते हैं तो हमारे अंदर हिम्मत नहीं रहती कि हम निकल पाए। इसलिए हमें लगता है मनुष्य शरीर बहुत दुर्लभ और भगवान की कृपा से दुख मोचन, ये दुख मोचन के लिए मिला है, दुख मोचन। और दुख की जड़ है अविद्या, अज्ञान बार बार जन्म मरण होना। तो हम लोग ऐसा भजन करें कि भगवान के धाम में चले जाएँ। अगर चूक हो जाए तो भगवत प्रताप से हम यही जन्मे भारत में और ऐसे तेजस्वी जन्मे कि हम काम क्रोध के गुलाम नहीं, काम क्रोध से मुक्त कराने वाले। कितने महात्मा ऐसे प्रकट हुए कि आनंद की वर्षा कर दी और फिर पधार गए। तो हमारा जन्म हो तो देशभक्ति के लिए हो, राष्ट्र के समाज सेवा के लिए हो, खुद आनंद और सबको आनंद प्रदान करने वाला हो तो ये भजन से होगा। जब तक हम भजन नहीं करेंगे, अच्छे आचरण नहीं करेंगे, तब तक आज हमारा चरित्र बिगड़ रहा है। आज हमारे समाज का चरित्र बिगड़ रहा है और उसे ये समझा नहीं जा रहा कि गलत है। जैसे देखो शराब है, मदिरा, ये महापाप में रखा गया और कलयुग बुद्धि भ्रष्ट कर देता है। आज जिसके घर में, जिसकी पार्टी में, जिसके निमंत्रण में ये चीज़ें ना हो तो उसको मतलब महत्व ही नहीं दिया जाता कि पार्टी हुई, नहीं?
अलग समझा जाता।
हाँ अलग समझा जाता है। मतलब आजकल तो भगवान बुद्धि बचावे, अगर आप बढ़िया उनके पैर धो के और पाटा में बैठा के और दाल रोटी सब्ज़ी पूड़ी और खीर पुआ, कोई मानेगा कि हमें हमारा स्वागत हुआ है? ये तो आज का जो सोच है, जो बुद्धि है, वो भ्रष्ट होती चली जा रही है। तो हमें लगता है आपका बहुत धन्यवाद कि आप मानव देह की सार्थकता के विषय में प्रश्न कर रहे हैं। मानव देह की सार्थकता के लिए इतना बात मान लो, जो धर्मयुक्त आचरण है उनको करो, जो आहार तुम्हारे लिए निश्चित है उस आहार को पाओ। सात्विक आहार मनुष्य देह के लिए नहीं, ये राक्षसों के लिए है। आप राक्षस नहीं हो। अगर राक्षस वो चीज़ खाते हैं तो उनको पाप नहीं लगता। जैसे हम मूली पाते हैं, गाजर पाते हैं, हम और फल सब्ज़ियाँ पाते हैं, हमारे लिए पाप नहीं, जीव उसमें भी है, वैसे जीव है, पक्का समझना। जो राक्षस प्रवृत्ति के हैं उनके लिए अलग है, उनके लिए मदिरा मांस ये सब उनका अलग है। जैसे सिंह गाय को मार के खाता है तो उसको कोई पाप थोड़ी लगता है, क्योंकि उसका वो आहार निश्चित है, वो अपना बलपूर्वक जिस पशु को चाहे मार के खा सकता है। तो हम लोग मतलब पशु नहीं है, हम लोग राक्षस नहीं है, हम लोग मनुष्य हैं और हम सदगति कराना अपनी करने आए तो हम दुर्गति वाले आचरण छोड़ दें, नाम जप करें तो गृहस्थ में रहते हुए भी भगवत प्राप्ति हो जाए।